सबसे पहले तो सभी उपस्थित आदरणीय लोगों का मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। आदरणीय संतोष चौबे जी, अमिताभ सक्सेना जी, सत्येंद्र खरे जी, विनय उपाध्याय जी, राग तेलंग जी, सभी हमारे वरिष्ठ जन हैं, सभी का हार्दिक स्वागत। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस कोरोना के संकट काल में बहुत सारी स्थितियों से हम लोग सभी गुजरे हैं और हम में से कई लोगों के परिवार भी इससे प्रभावित हुए हैं। और जैसा कि आदरणीय संतोष चौबे जी, सत्येंद्र खरे जी, राग तेलंग जी हमारे सामने उदाहरण है कि उनके पूरे परिवार को इस बीमारी के दौर से गुजरना पड़ा है। और हमने भी अपने बहुत करीबी लोगों को देखा है। जैसा कि पहले दौर में इस तरह का असर नहीं हुआ था, लेकिन जो दूसरी दौर आई उसमें बहुत करीब के लोगों को इसने आहत किया है और हमारे कई करीब के लोग हमसे बिछुड़े भी हैं। और जैसा कि अभी अमिताभ सर से भी बात हो रही थी कि हम उन लोगों को, मतलब उनमें से कई लोगों को हम बचा भी नहीं पाए। और जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे परमादरणीय अनुराग सीठा जी जो हमारे एस आर सी के गवर्निंग बॉडी के चेयरमैन थे, वे भी इस दौरान हमारे बीच नहीं रहे। तो उनको नमन करते हुए और उनके कार्यों को हम उल्लेखित करते हुए मैं आज की बैठक को प्रारंभ करूंगा। और आज की बैठक का एजेंडा है सर, जिसमें संस्थान की वर्तमान स्थिति पे हम लोग बात करेंगे, संस्थान की जो वित्तीय स्थिति है वो एजेंडा है, एस आर सी और रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय का एक अनुबंध हुआ है पाँच साल के लिए और उसमें सीठा जी की बड़ी भूमिका रही है। और साथ ही आर सी एस सी के नए सदस्यों की सदस्यता पे भी हम लोगों को आज निर्णय लेना है और साथ ही नए अध्यक्ष का भी आज हम लोग यहाँ पे चुनाव करेंगे। तो ये हमारे मुख्य बिंदु हैं आज के। और इसके अलावा अध्यक्ष की अनुमति से हम लोग आगे के बिंदुओं पे भी बात कर सकते हैं, जो बिंदु इस बैठक के दौरान विचार बन के आएंगे हम लोगों के सामने। तो आज की बैठक में सबसे पहले तो सर मैं ये बताना चाहूँगा कि सबको विदित है कि एस आर सी की जो वर्तमान स्थिति है, दो हज़ार सत्रह के बाद से ही भारत सरकार ने ग्रांट देना बंद कर दी थी, अनुदान किसी भी तरह का उन्होंने नहीं दिया और उसके बाद पत्र व्यवहार भी उन्होंने बंद ही कर दिया। और लगभग सभी देश की सारी एस आर सीओ को उन्होंने अपने ही उस पर छोड़ दिया हाल पे, और अधिकतर एस आर सी उसमें से बंद भी हो गए हैं। लेकिन ये हम लोगों का सौभाग्य है कि आदरणीय संतोष चौबे जी हैं और आप सभी लोग हैं कि हमारे यहाँ पर हमने एस आर सी को एज ए बैनर और एज ए उस तरह से हमने इसको जिंदा रखा है और उसमें बड़ी भूमिका आप सब लोगों की रही है कि हम इसको आगे लेके जाएंगे। और हालांकि इस संकट के काल में हम बहुत ज़्यादा इसमें कुछ हासिल नहीं कर पाए हैं, लेकिन हमने अपने अस्तित्व को बनाए रखा है। जैसा कि यहाँ पर राज्य में सर अभी एस एल एम ए ने, जो राज्य शिक्षा केंद्र में है, एस एल एम ए ने अभी गठन किया है अपनी गवर्निंग बॉडी का, जो कि सर्वोच्च बॉडी होती है। उसमें ग्यारह लोगों में सर उन्होंने एज ए निदेशक ही मुझे नामजद किया है उसमें। और शिक्षा मंत्री इंदर परमार जी है जो माननीय, वे उसके अध्यक्ष हैं और उसमें पांच प्रमुख सचिव हैं और बाकी चार लोगों को बाहर से लिया, जिनमें एक मैं भी हूँ। और उसकी एक बैठक माननीय मंत्री जी के सभा कक्ष में ही हुई है और वो पूरा एजेंडा भी वहाँ पे तय हुआ कि किस तरह से हम प्रदेश में साक्षरता को आगे लेके जाएंगे और उसमें हम हमारी भी भूमिका रहेगी। तो उन्होंने as A S R C हमको तो हमारा राज्य में एक अस्तित्व बना है। और अभी हाल ही में केंद्र में भी कौशल विकास मंत्रालय में एक उन्होंने विशेषज्ञ दल का गठन किया है और देश भर की जो सफलता की कहानियां आई हैं उनके एक्सपर्ट के रूप में भी उन्होंने वहाँ पर मुझे शामिल किया है। और मुझे छह राज्यों की सफलता की कहानियां मिली थी, पंद्रह, जिनको मैंने संपादित करके उनको भेज दिया है और जिन जिसकी उन्होंने काफ़ी प्रशंसा की है। तो और ये हमारे लिए अच्छा रहा। और सर उसको अभी माननीय संभवतः जो पंद्रह जुलाई को कौशल विकास दिवस आता है, उस दिन मंत्री जी या प्रधानमंत्री का भी मतलब बात चल रही है कि वे उस दिन जन शिक्षण संस्थान जो नए खोल रहे हैं पूरे देश भर में, जिनमें हमारे AISECT समूह को भी दो जन शिक्षण संस्थान मिले हैं, बीजापुर और बेगूसराय में, तो ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात है। और उस दिन शायद वो इस योजना को लॉन्च करेंगे और उसी दिन वो सफलता की जो कहानियां देश भर की इकट्ठा हुई है उनकी भी एक पूरी कॉपी टेबल बुक के रूप में प्रकाशित होकर वो भी होगी सर। तो इस तरह से हम कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग अपना अस्तित्व बनाए रखें आप लोगों के मार्गदर्शन में। और आगे चूंकि रविंद्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय के साथ में आपके मार्गदर्शन में एक एम ओ यू हुआ है, तो उसके रूप में भी हम लोगों को आगे के काम संपादित करना है, आपके मार्गदर्शन में उसमें भी हम आ, हमको आगे बढ़ना है। तो ये तो एक हमारी वर्तमान स्थिति है अभी संस्थान की, और ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि विश्वविद्यालय में ही हमें निःशुल्क रूप से हमारे विनम्र आग्रह पर स्थान उपलब्ध कराया गया है वहाँ पर। और हमारे जो तीन लोग हैं हम लोगों को भी विश्वविद्यालय में ही समाहित करके वहीं से हम लोगों का वेतन भी वहाँ फरवरी से दिया जा रहा है। तो ये हम लोगों के लिए सौभाग्य की बात है। और इसके साथ में सर संस्थान की अभी वित्तीय स्थिति है कि हमारे पास जो डेवलपमेंट अकाउंट है, जो कि आदरणीय संतोष चौबे जी ने ही इसको बनवाया था, तो अभी हमारे पास में छब्बीस लाख से ज़्यादा इसमें अभी जमा है इस खाते के अंदर। और उसी से हम जो हमारी जो गाड़ी है और उसका मेंटेनेंस वगैरह हम लोग उससे करते हैं, और जो जिसका उपयोग हम लोग कर रहे हैं ताकि वो दोनों गाड़ियां जो हमारी है वो चलती रहे। और इसके अलावा हम लोगों के पास में आ, सर ने जो ज़मीन हम लोगों को दिलवाई थी, वो ज़मीन भी लगभग एक एकड़ के पास में, ग्यारह मील के पास में ही हम लोगों के पास में है। तो ये सारी हाँ, अभी है हम लोगों के पास में। और चूंकि अनुबंध हुआ है तो उसके जो पिछली बैठक हमारी अगस्त में हुई थी वो भी जूम पे ही हुई थी सर, तो उसमें हमने वो किया था। और उसके बाद में जो भी उसमें सुझाव आए थे उस अनुसार आपके मार्गदर्शन में उसको हमने संपादित कर लिया था। तो ये एक सारी चीज़ हुई है। तो, तो ये सर वर्तमान स्थिति रही है। और चूंकि अभी बैठक को लेकर भी मेरी सारे सदस्यों से बातचीत हुई थी, तो जैसा कि कोरोना काल में काफ़ी चीज़ें हुई है, कई लोग प्रभावित हुए हैं और बहुत सारी चीज़ें ऐसी घटी है। तो लता जी से मेरी बात हुई थी तो उन्होंने असमर्थता जाहिर की थी, और उर्मिला जी से भी मेरी बात हुई थी तो उनका भी स्वास्थ्य को लेकर बातचीत थी, और संभवतः शिफ्टिंग को लेकर भी बातचीत थी। और संजय मेहता जी चूँकि अब सिरोंज में ही पूरी तरह से शिफ्ट हो गए, वहाँ उन्होंने अपना एक आश्रम बना लिया है, तो ये रहा। तो और खंडई जी ने भी कहा था कि यार मैं बहुत ज़्यादा वो नहीं कर पा रहा हूँ, तो ये था। और चूँकि हमने दो हज़ार पंद्रह से लेकर अठारह तक का हमने पंजीयन कार्यालय में सारा कुछ जमा कर दिया था, लेकिन उसके बाद हमको करना बाकी है। और चूँकि नए अध्यक्ष और फिर नए सदस्यों को भी हमको इस पे शामिल करना है, तो इसके संबंध में आदरणीय संतोष चौबे जी सर से आ, आपसे बातचीत भी हुई थी। क्योंकि हम लोगों को अब साक्षरता के साथ साथ कौशल विकास में भी हमारे संस्थान को आगे लेके जाना है। और चूंकि कौशल विकास में हम लोगों का एकेडमिक लेवल पर तो एक अनुभव रहा है, हम जन शिक्षण संस्थान की एक नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करते रहे हैं और उन लोगों को हम लोग ट्रेनिंग भी देते थे और साथ में जो उनके जो काम होते थे उसका मूल्यांकन भी हम लोग थर्ड पार्टी के रूप में करते थे। तो ये एक हमको अनुभव है और अभी भी जन शिक्षण संस्थान का जो पूरा नेटवर्क है उसके साथ में हम लोग जुड़े हुए हैं और बहुत अच्छे रूप में उन लोगों के साथ में जुड़े हुए हैं और उनकी जहाँ भी मदद होती है हम लोग उन लोगों को मदद करते हैं। तो एक अच्छा नेटवर्क बना हुआ है पूरे देश भर में उनके साथ में। तो ये सारी चीज़ें हैं सर। तो और नए सदस्यों के लिए भी बातचीत हुई थी, तो उसमें आदरणीय सर से ही आ, मैं निवेदन करना चाहूँगा कि सर हमने उसमें आ, आ, हमारे आदरणीय जो निदेशक है AISECT समूह के आदरणीय सिद्धार्थ सर जी, सिद्धार्थ चतुर्वेदी जी, उनको उनके नाम पर हमने प्रस्ताव किया है। और आर एन टी यू से सर आदरणीय नितिन वत्स जी है का नाम है। संतोष चौबे जी चूँकि हमारे अपने पेरेंट के भी चेयरमैन हैं, तो सर तो है ही हमारे अपने सदस्य, और साथ में डॉक्टर सी पी मिश्रा जो कि पहले भी एस आर सी की किताबों के लेखन में हम लोगों की मदद करते रहे हैं, हेल्थ पे जो किताबें आई हैं उसमें उन्होंने मदद की है, तो इनकी सदस्यता को लेकर भी बातचीत हुई है। और क्योंकि हम लोगों को अब एक पूरे इसको मूवमेंट को आगे लेके जाना है, तो ये प्रस्ताव भी सर आपके समक्ष रखे हैं। और हम चाहेंगे सर, चूँकि एक लंबा अनुभव आप ही के साथ रहा है, आप इसके फाउंडर, निदेशक और सचिव भी रहे हैं। राज्य संसाधन केंद्र का जब गठन हुआ था तो और आप ही ने इसको लेके आए थे, पूरा इसको खड़ा किया था एस आर सी को। और आज भी अगर हिंदुस्तान में जो गिनी चुनी दो चार एस आर सी ही जिंदा बची है, उसमें हम लोग भी अगर हैं तो आपके और आप जितने भी यहाँ पर वरिष्ठ जन हैं, आप लोगों के कारण ही हम लोग यहाँ पर हैं। तो इसके अध्यक्ष के रूप में भी आदरणीय संतोष चौबे जी ही अगर इसकी अध्यक्षता को आगे संभालेंगे तो हम लोगों के लिए ये और भी एक सुनहरा अवसर भविष्य में भी आएंगे, ऐसा मेरी आशा ही नहीं, मतलब पूरा उम्मीद है, मतलब क्योंकि हम लोग यहाँ तक आए हैं तो यहाँ से आगे भी जाएंगे। मैं इतना ही कहना चाहूँगा और आ, सर से निवेदन करूँगा कि आदरणीय अमिताभ सर, आदरणीय विनय जी, सत्येंद्र खरे जी, राग जी भी मतलब अपने विचार व्यक्त करें।
धन्यवाद संजय सर, आपने बहुत संक्षिप्त समय में बहुत बड़ा विषय लेने का प्रयास किया है। लगभग सारे विषय आपने लिए हैं, विषय ज्यादा लिए हैं, पॉज आपने कम लिए हैं। तो मैं आपने कुछ प्रस्ताव अपने इस उसमें इतनी चर्चा में आपने रखे हैं। मैं तो पहली बात ये कहूँगा कि आपने जो नाम लाए हो वो काफी यानी विचार के साथ आए हैं, क्योंकि ये बड़ा बड़ा स्पेक्ट्रम एस आर सी को हमें देता है। कोई कौशल का व्यक्ति है तो कोई इनोवेशन का व्यक्ति है, कोई वर्तमान समय में जो सबसे अधिक आवश्यकता है उस विज्ञान की, उस विज्ञान का विशेषज्ञ है। मैं सर इसका समर्थन करता हूँ। साथ ही साथ सर के नाम का प्रस्ताव तो एस आर सी को पहले ही दे देना चाहिए था, इसलिए मैं उसका भी समर्थन करता हूँ आपके दोनों प्रस्ताव का। मुझे नहीं लगता कि आपके इन दोनों प्रस्ताव में कोई आ, किसी भी सदस्य को कोई कुछ इससे अलग कुछ कहना होगा। मैं आपके दोनों प्रस्तावों का समर्थन करता हूं और बाकी आपने बाकी जो रूपरेखा रखी है, आप अगर उसको और विस्तार देना चाहें तो कृपया आप पुनः आमंत्रित।
जी sir, thank you sir. आपने मतलब मेरी इन सारे प्रस्तावों का समर्थन भी किया और चूंकि ये हम लोगों के लिए सौभाग्य रहेगा। और सर ये है कि अभी हम लोगों ने जिस तरह से हमारे एम ओ यू में भी हमने उल्लेखित किया है कि हम इसको केंद्र को एक एकेडमिक लेवल पर और इसके कुछ हम लोग जो हमारे यहाँ का education डिपार्टमेंट है उसके साथ में हम लोग एक नए कोर्सेज भी प्लान करेंगे और हो सकता है कि वो हम लोग दूरवर्ती शिक्षा के जो है और adult education में कुछ सर्टिफिकेशन कोर्स पे भी सर के मार्गदर्शन में हम लोग आगे कदम बढ़ाएंगे। जिस तरह की अभी सर के साथ में हम लोग काम कर रहे हैं, जो सात उत्कृष्ट केंद्र बने हैं, विश्वरंग की जो ऊर्जा मिली है उस ऊर्जा को समेटते हुए, और उसमें बहुत सारी संभावनाएं हम लोगों को दिख रही है और उसमें हम लोग लगातार काम कर रहे हैं। तो उसी रूप में हम लोग एस आर सी को भी एक आगे लेके जाना चाहते हैं। और चूंकि education के साथ में मतलब अभी adult education को लेकर बड़े काम होना है, क्योंकि अभी जो नई नई क्या मतलब कहूँगा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति की जो घोषणा हुई है उसमें भी जो प्रौढ़ शिक्षा का अध्याय है इक्कीस नंबर का, उसमें पूरी, पूरी उसके साथ में उच्च शिक्षा के जो संस्थान है, खासकर विश्वविद्यालय स्तर पर उन्होंने उनकी उनके कार्य को उल्लेखित किया है कि आगे जो प्रौढ़ शिक्षा का काम होगा और जो सतत शिक्षा का काम होगा और आजीवन शिक्षा का काम होगा वो अब विश्वविद्यालय के स्तर पर भी किए जाएंगे। और उसमें लिखा भी है कि वे विश्वविद्यालय में इस तरह के केंद्रों को खोलने के लिए भारत सरकार प्रोत्साहित भी करेगी, क्योंकि नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंदर ये चीज उल्लेखित है। तो ये हम लोगों का सौभाग्य है कि हम उसके पहले ही विश्वविद्यालय के साथ में हम लोगों का एक अनुबंध हो गया है, तो ये हमारे लिए एक प्लस पॉइंट भी है कि विश्वविद्यालय के साथ में हम इस काम को बड़े लेवल पे कर सकते हैं। और साथ ही हम कुछ गांव या कुछ मॉडल को चिन्हांकित करेंगे, वो हमारी एक तरह से लैब के रूप में भी रहेगी, जहाँ पे हम लोग अपने जो काम किए हुए हैं और आगे जो हम लोगों को काम करना है तो उनको प्रायोगिक तौर पर हम वहाँ पर विश्लेषित भी कर सकेंगे और वहाँ के जो परिणाम आएंगे उसके आधार पर हम आगे अपने कदम बढ़ाएंगे। तो ये भी एक हम लोगों का मतलब विचार है और एक इस तरह की हमें एक दृष्टि मिली है सर के साथ काम करते हुए, तो ये भी हम लोगों ने सोचा है सर। जी सर। आदरणीय विनय जी से निवेदन है सर।
आ, सबसे पहले तो मैं सर का अभिवादन करता हूं कि एक लंबा अरसा बीता कि सर से इस तरह से मुखातिब नहीं हो पाया था, लेकिन आज एक लंबे अरसे बाद देख रहा हूं और जैसी आवाज़ उनकी फोन पर छन कर आई थी आ, उसके मुतालिक अगर देखूं तो सर आज बहुत फ्रेश लग रहे हैं और बड़ी एनर्जी भी मुझे दिखाई दे रही है। तो सर आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और आप बहुत जल्द ही पूरी तरह से स्वस्थ होकर पूरी ऊर्जा के साथ लौटें। यूं तो अभी भी आप हम सबके साथ बने हुए हैं। बहरहाल जो इस वक्त हमारे सामने स्थिति है एस आर सी को लेकर, तो सबसे पहले तो मैं अनुराग सीठा को बहुत मन से याद करना चाहूंगा। ठीक है कि कुछ ऐसा मौका आया कि एक अध्यक्षीय कार्यकाल उस गतिशीलता में नहीं आ पाया, आ, उसके बहुत सारे दूसरे कारण रहे क्योंकि एस आर सी पर ही सवाल लगता रहा कि वो संचालित होगा नहीं होगा, आगे कैसे बढ़ेगा, लेकिन उनकी उपस्थिति निश्चित रूप से हम सबको लगातार जोड़ती रही और बड़ी स्वप्नशीलता के साथ उन्होंने एस आर सी को ज्वाइन किया था बतौर अध्यक्ष, यूँ तो हमेशा जुड़े रहे, तो मैं उनकी स्मृति को प्रणाम करता हूँ। उसके बाद जो स्थिति आई और जैसा संजय ने बताया भी कि रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय के साथ एस आर सी का इस तरह से संलग्न होना हुआ और एक बड़ा क्षेत्र, बड़ा परिदृश्य काम करने का खुल रहा है। आ, मैं बाकी तो आप सब एक्सपर्ट हैं, लेकिन मैं ये कहना चाहूंगा कि दो तीन चीजों पर मुझे लगता है कि जैसे अब एम ओ यू हुआ है और एक बड़ी उपलब्धि संजय ने बताई कि एक अच्छा उनके साथ एक सूत्र बना है और वो एक बहुत अधिकृत ढंग से बड़ा काम बड़े लोगों के साथ जुड़कर कर सकते हैं।
आ, एक तो ये था कि जब कौशल विकास की बात हो रही है और कौशल के साथ इस पे काम करने का क्षेत्र नया खुला है, तो हम पहले भी एक ऐसा सोच चुके हैं कि जो कला और साहित्य के क्षेत्र में जो रचनात्मकता है, मुझे लगता है कि उस कौशल के आसपास जो भी चीजें नई हो रही हैं, जो नवाचार हो रहे हैं, जो नए प्रयोग हो रहे हैं, उस पर मुझे लगता है कि हमको एक काम करना चाहिए। और एक अच्छी बात ये हो रही है कि टैगोर विश्व कला और संस्कृति केंद्र का जो नया अहाता बना है और जहां हम नई गतिविधियां संचालित करेंगे, उसमें एस आर सी कर सकती है कि पारंपरिक कौशल जो है हमारी कलाओं का, उसको लेकर मैं जब लोकरंग में बार बार जाता हूँ तो मुझे लगता है कि वो शिल्पी जिनको मैं दस बीस बरस पहले देखा करता था, बहुत तरह से नए शिल्प में ढलकर वो अपनी चीजों को पेश करते हैं। तो वो चीजें भी हमारे आज रोजगार का हिस्सा बन सकती हैं और वो पारंपरिक शिल्पकार धीरे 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 नेपथ्य में चले जाएंगे। मैं गुंदेचा बंधु के यहाँ गया था तो मैंने देखा कि उनकी टेरेस पर एक जगह पर कोलकाता से एक साजों को बनाने वाला व्यक्ति आया था जो वाद्य बना रहा था, बहुत सारे तानपुरे बनाने का काम, पखावज बना रहा था, ढोलक बना रहा था। मुझे लगता है कि शायद हमको इस क्षेत्र में भी काम करने की जरूरत है। और यदि हम कला और साहित्य के क्षेत्र में संवाद कौशल को लेकर तो हम एक कोर्स नया लॉन्च करने की स्थिति में भी हैं, हम सोच ही रहे हैं। मुझे लगता है कि इस तरह से नए नए विषयों को अगर हम शामिल करेंगे तो जो कौशल विकास का क्षेत्र है, जिस पर अगर अगर हम थोड़ा सा अभी लघु रूप में सोच रहे हैं, तो निश्चित रूप से उसकी दिशाएं बहुत सारी बढ़ सकती हैं। दूसरा मेरा निवेदन यह है संजय भाई कि हम पहले भी, अमिताभ जी को याद होगा कि हम जब पहले बैठकें करते रहे, एस आर सी बहुत दिनों के बाद इस परिदृश्य से गायब है उसकी सक्रियता को लेकर। और ये भी बात हुई थी कि हम लोग अपना एक फेसबुक पर अपना एक पेज बनाए, सोशल मीडिया पर एक ग्रुप भी बने, और वो मतलब जल्दी से जल्दी बाकी सारे लोगों के संपर्क में आए, अपने काम उनके दिखाई दें। मुझे लगता है कि बस ये दो तीन चीजें हैं जिस पर कि मुझे लगता है कि बात कहूँ, बाकी तो बहुत सारी चीजें सर मार्गदर्शन हम सबका करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
Thank you sir. आपने जो बात कही है सर, उनका बिल्कुल उनको हम समाहित करेंगे और आगे इन कार्यक्रमों को भी हम शामिल करेंगे। और मैं चाहूँगा आदरणीय डॉक्टर सत्येंद्र खरे जी भी अपने विचार व्यक्त करें।
जी संजय जी, आ, सर को नमस्कार।
अरे सर, जी सर,
नमस्ते भाई।
आ, और याद सीठा जी को याद करते हुए, मतलब बड़ा सूनापन है इस मीटिंग में।
संजय जी, आपने जो बातें कही थी उसमें तो पहला जो प्रस्ताव था, जैसा अमिताभ सर ने समर्थन किया, तो उसमें कोई भी दो राय नहीं है, समर्थन है हम सभी का उसमें, अध्यक्षता को लेके भी, सदस्यों को लेके भी। और दूसरा जो विश्वविद्यालय के साथ आपका जो जुड़ाव है, वो जुड़ाव में वाकई बहुत सारे डायमेंशंस दिखेंगे, क्योंकि जो education है उसमें खासतौर से जो आपने education डिपार्टमेंट की बात करी, education और जो एस आर सी का पुराना अनुभव रहा है कंटेंट को लेके, तो इन चीज़ों में बहुत सारा एक ऐसा नई दिशा मिल सकती है जिसमें विश्वविद्यालय और education डिपार्टमेंट अपनी बहुत सारी रचनाएं और बहुत सारा कंटेंट डेवलप कर सकता है। कुछ विषयों को लेके आप यदि बात करते हैं तो एक मेरा ये सुझाव था कि अभी जो, हालांकि बड़ी दुखद चीज़ है, लेकिन जो special education for special child, ये एक चीज़ है जो बहुत तेजी से इसकी डिमांड बढ़ रही है, जिसमें आप मतलब एस आर सी और education डिपार्टमेंट मिलके बहुत कर सकता है, और सरकार का भी इसमें जुड़ाव है और काफ़ी प्रोजेक्ट्स इसमें आगे दिए जा रहे हैं, वर्तमान में भी इसमें काफ़ी एक्टिव है गवर्नमेंट। तो ये मेरा सुझाव है, आगे जैसा आप लोग निर्देशित करें। नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। बिल्कुल इसको भी मतलब ये हमारे लिए भी नया सुझाव है और ये इसको हम शामिल करेंगे सर। ये हम लोगों को एक नई दृष्टि और नई राह भी दिखाएगी सर। आदरणीय राग तेलंग जी से निवेदन है सर, वो भी अपने विचार व्यक्त करें सर.
पहले तो मैं बधाई दूंगा आपको कि आपने कौशल विकास पे एक पुस्तक की तैयारी कर ली है और उसका विमोचन शीघ्र ही होने वाला, बहुत बड़ा अचीवमेंट है।
Yes sir,
और एस एल एम ए में आप निदेशक के रूप में नामित किए गए हैं, ये सिर्फ आपकी नहीं एस आर सी की सफलता है और आर एन टी यू की इमेज की सफलता है जो आप जुड़े हैं उससे, और ये बहुत अच्छी बात है। आपकी सक्रियता बढ़ेगी कोरोना काल के पश्चात, मैं उम्मीद करता हूँ। और जो नए सदस्यों का प्रस्ताव है उसमें सिद्धार्थ सर, नितिन वत्स सर, ये बहुत डायनामिक लोग हैं और इनके आने से एस आर सी का चेहरा बदल जाएगा और इनको निश्चित रूप में सम्मिलित किया जाना चाहिए। और आदरणीय सर का मार्गदर्शन हमको लगातार प्राप्त होता रहे, इसलिए जरूरी है कि उनका अध्यक्ष बने रहना नितांत आवश्यक है। मैं डॉक्टर अनुराग सीठा जी की स्मृति को नमन करते हुए एस आर सी के भविष्य में उत्तरोत्तर सफलता की कामना करता हूँ। धन्यवाद।
thank you sir.
और मैं आदरणीय सर से निवेदन करूंगा कि सर हम लोगों को मार्गदर्शन दे। आदरणीय संतोष चौबे।
ठीक है Sanjay, thank you so much, आप सबको धन्यवाद।
हाँ
uh, संजय जब मेरे पास आए थे uh, इस पे बात करने के लिए तो uh, मैं थोड़ा हेजिटेंट था, क्योंकि मैं एस आर सी से काफ़ी लगातार सपोर्ट करता रहा उनको, लेकिन उस तरह से मैं काफ़ी दूर निकल आया था। और एस आर सी की के अध्यक्ष के रूप में लगभग दस साल मैंने कार्य किया हबीब तनवीर साहब के बाद में, और एक एबल हाथों में वो था। हालांकि समय बहुत अच्छा नहीं था, ऐसा राग ने कहा या अभिनय ने कहा, तो उससे कुछ कठिनाइयाँ हुई, लेकिन जब एस आर सी कठिनाई में पड़ा तो मुझे एक बार फिर ये महसूस हुआ कि मुझे मदद करनी चाहिए, और हमने अपने सभी मित्रों से बात करके इसको विश्वविद्यालय में शिफ्ट करने की बात कही, और फिर वो शिफ्ट भी हुआ, वहाँ स्थापित भी हो गया है और लाइब्रेरी भी वहाँ पर है। तो अभी फ़िलहाल की जो स्थिति है उसके हिसाब से जो इसे ड्राइव करना है, इसमें नए एनर्जी लाई जानी है, नए सोर्सेस का को इसमें प्रवेश कराना है। और अब विशेषकर क्योंकि AISECT के पास दो जे एस एस भी हैं, तो जे एस एस की नेटवर्किंग भी हो सकती है। तो आ, ये सोच के मैंने कहा था कि शायद मैं एक टर्म और करूं और तब तक और नई लीडरशिप बन जाए, तो वो तो मैं आ, कर लूँगा जैसा आप लोगों ने कहा, और उसके लिए धन्यवाद।
बधाई हो।
मेरा ख्याल है कि इस समय लीडरशिप की आवश्यकता है, और ऐसी लीडरशिप जो कि थोड़ी एबल भी हो, फाइनेंशियली रिसोर्सफुल भी हो और एक दिशा प्रदान कर सके। और उसी पर मैंने कहा था कि वो बात कर लें कि अगर सिद्धार्थ के पास समय हो और वो समय दे सके तो उन्हें और नितिन को, क्योंकि उद्यमिता एक बड़ी चीज़ होने वाली है, तो उनसे बात की जाए। पर क्योंकि हेल्थ एक बड़ा फैक्टर है तो इसलिए, और ऐसे में हेल्थ पर बहुत सारे कैंपेन्स हैं। हेल्थ के लिए गवर्नमेंट ने, आपने देखा कि काफ़ी बड़ा एलोकेशन भी किया है, तो डॉक्टर सी पी मिश्रा को भी मैंने लेने का कहा था कि उनको ले लिया जाए, और वो डायनेमिक है, उन वो नेटवर्किंग बहुत अच्छी करते हैं भोपाल के अंदर डॉक्टर्स के बीच में, अस्पतालों के बीच में। तो ये तीनों ही सदस्यता की मैं, क्या आपके पास में उनके वो रिक्वेस्ट लेटर आ गए हैं, फॉर्म्स आ गए भर के?
हाँ हाँ सर, जी सर, सभी के आ गए, फॉर्म मैंने ले लिए।
ठीक है। और सब लोगों का आपने सदस्यता शुल्क भी जमा करा दिया है?
जी सर, सभी।
तो मेरे ख्याल है ये दोनों प्रस्ताव ऐसे हैं जो उसको ताकत प्रदान करेंगे। इसमें एक ही कमी मुझे दिखती है कि अभी भी एस आर सी के पास कोई महिला सदस्यता नहीं है, मतलब कोई ऐसी महिलाएं नहीं हैं जो पहले थीं। जैसे अपने तैयारी करके लता मुंशी जी, उर्मिला शिरीष को कन्विंस किया था कि वो आ जाएं, तो मेरा ख्याल है कि अब हम आर एन टी यू से किसी महिला को लें। जैसे डॉक्टर संगीता जौहरी हमारी ह्यूमैनिटीज डिपार्टमेंट की अध्यक्षा हैं और वो इस सारे सेंटर्स को संचालित भी कर रही हैं, तो शायद उनको लेना ठीक होगा, क्योंकि शिक्षा विभाग में अभी कोई ऐसी आ, महिला मुझे दिखती नहीं है। हालांकि एक्सटेंशन का काम पूरा रेखा गुप्ता करती थी, तो एक्सटेंशन का काम वो कर सकती हैं, लेकिन अभी मैं तो चाहता हूँ कि शायद संगीता जौहरी और रेखा गुप्ता से अमिताभ सर भी एक उसमें व्यू पॉइंट ले लेंगे, तो एक महिला को ज़रूर इसमें लिया जाए, और अगर जगह हो तो मतलब दो तीन महिलाओं को लिया जाए, मतलब there should be more women participation in this. Having said that, मेरे लिए ये समय थोड़ा सा दुखद भी है कि मुझे अध्यक्षता करने के लिए दोबारा इसमें आना पड़ रहा है। यदि सब कुछ ठीक होता तो शायद अनुराग इस समय अध्यक्षता कर रहे होते और हम लोग उन्हें सुझाव दे देते कि भाई तुम लोग ये काम करो। आ, ये एम ओ यू के समय मेरी उनसे बहुत सारी बात हुई थी, और आप लोग का पता नहीं कितना पुराना संबंध है, लेकिन मुझे याद है कि अनुराग के पिताजी उनका लगभग हाथ पकड़ के, जब हमारा ऑफिस मेरे ई सेवन वाले घर के ऊपर में हुआ करता था पुराने हिस्से में, कुल पाँच सात लोग थे हम लोग, और AISECT या सेक्ट के नाम पर वो शुरू हुआ था, तो उनको लेके आए थे हाथ पकड़ के, और ये कि उन्होंने मेरे पिताजी का जिक्र किया, उनके रिलेशनशिप का जिक्र किया, और ये कहा कि लड़का बम्बई से अभी कंप्यूटर साइंस में कुछ करके आया है, तो आप इसे ले लो क्योंकि आपके इनिशिएटिव सारे अच्छे, मुझे मालूम है कि दूर तक जाएगा। तब से लेके लगभग जो कि करीब चौरासी, पचासी, सत्तासी होगी, बीस पच्चीस साल उनके साथ हमने काम किया, और वो जहाँ भी रहे एक तरह का डायनेमिक स्थिति बनाए रखते थे। एक तो उनको काफ़ी बोलने की आदत थी, तो नई बात सोचते ही रहते थे, और टेक्नोलॉजी का भी उनका अच्छा ज्ञान था, तो उसका उपयोग के बारे में बात करते थे। हिंदी में कुछ किताबें उन्होंने लिखी थी पहले कंप्यूटर पे, इलेक्ट्रॉनिकी में भी रहे, और एस आर सी के साथ लगातार वो आते जाते रहे, पहले गवर्निंग बॉडी में रहे, फिर उसके साथ किताबें लिखते रहे। ये वो चिंतित थे कि एस आर सी का क्या होगा, और उसको लेके पिछले एक साल से बराबर आ रहे थे। तो अब सीता जी को मतलब नमन जैसा तो मैं क्या करूं, मतलब सीता की बहुत याद करता हूं मैं, और मेरा ख्याल है कि अभी वो असमय उनका जाना हुआ, अगर वो रहते तो हम लोग बहुत सारा और नया काम करते। उस समय ही हम लोग कौशल विकास की बात कर रहे थे और अमिताभ सर से भी लंबी बात इसको लेके हुई थी। तो हम सबकी ओर से सीता को एक हार्दिक श्रद्धांजलि अर्पित की जाए, उसे रिकॉर्ड किया जाए और एस आर सी की इस बैठक में आ, उनके घर पर एक मैसेज भेजा जाए कि ये पहली बैठक में उन्हें दोबारा याद किया गया और उनके काम को भी रेखांकित किया गया। और उसका कोई पुराना अप्रकाशित काम हो तो वो दें तो एस आर सी उसे प्रकाशित करेगा, ये देखा जाए, हमने कौशल पर हो या किसी और चीज़ में हो। तो जहाँ तक बॉडी का सवाल है, बॉडी इसके बाद गठित हो जाती है और हम मेंबर शायद अपने आप में इंक्रीज कर लेंगे यदि हम आ, महिला सदस्यता के कारण हमारी संख्या ग्यारह, बारह और तेरह भी होती है, कोई बात नहीं। मेरा ख्याल है कि दस की सीमा थी पहले, पर दस की ऐसी कोई सीमा नहीं थी क्योंकि गवर्नमेंट के ओर से जो लोग थे वो विड्रॉ कर गए हैं और गवर्नमेंट के लोग अब रह नहीं गए हैं। तो हम लोग शायद जी बी तय कर सकती है कि हम महिला सदस्यों को इंडक्ट करें। तो एक निर्णय ये भी रिकॉर्ड करिए कि जी बी ने तय किया कि विशेष आमंत्रित के रूप में इसमें तीन महिला सदस्यों को लिया जाए। और इस बीच में मेरा ख्याल है कि जो जो, जो लोग जो सदस्य अभी आज बैठक में है, विशेषकर अमिताभ सर और विनय, है ना, इन इन सदस्यों ने एक तरह से एस आर टी के साथ नहीं छोड़ा, अभी तक यहाँ तक लाए हैं। तो सभी सदस्यों का भी बहुत धन्यवाद किया जाए और अब नई ऊर्जा के साथ पुनः संगठित करेंगे। वैसे देखिए कि अब गैलेक्सी जो है बहुत अच्छी बन रही है, इन the sense कि अमिताभ हमारे सबके मतलब एक तरह से लिंक हैं पूरे समाज के प्रति। विनय इसको एक साहित्यिक गरिमा प्रदान करते हैं, Satyen Khare audio video content पे काम करते रहे हैं, है ना। आप खुद इस समय विश्व रंग के दौरान बड़े रिपोर्टर के रूप में उभरे हैं। राग विज्ञान लेखक भी हैं और विज्ञान कविताएं भी लिख रहे हैं, वो लेखकीय संपर्क प्रदान करते हैं। सिद्धार्थ आएंगे तो कौशल विकास का एक बड़ा प्रयास किया जा सकता है और नितिन को केंद्र में रख के, अटल इंक्यूबेशन को केंद्र में रख के उद्यमिता को भी अपन ला सकते हैं। डॉक्टर मिश्रा जो हैं वो हेल्थ वाले सेगमेंट को खोलने का काम करेंगे। तो एस आर सी के सामने बड़ा विविध, और संगीता अगर रहेंगी तो ये हमारे जो सातों सेंटर्स हैं उनका इंटीग्रेशन भी इनके साथ में किया जा सकेगा। तो ये तो मेरा एकदम प्रारंभिक रिमार्क है। मैं थोड़ा सा थोड़ी सी बात जो है एस आर सी की दिशा को लेके करना चाहता हूँ। जैसे आ, मुझे ऐसा लगता है, और मैं इस पर अमिताभ सर से थोड़ी ज़्यादा बात भी कर चुका हूँ, हमको बिना डरे हुए कुछ बड़े काम हाथ में लेने चाहिए, है ना। और धन कैसे आएगा इसके बारे में सोचेंगे। जैसे मैंने ये प्रस्ताव किया है कि विश्व विश्व रंग और हमारे सारे संस्थाओं को साथ में लेके हम एक करोड़ लोगों को हिंदी सिखाने का काम हाथ में लें और एस आर सी उसमें एक बड़ा इम्पोर्टेंट पार्टनर हो, है ना। और यदि ऐसा हम करते हैं तो हम सारे एस आर सीज को, सारे जे एस एस को, <clears throat> सारी लिटरेसी कमिटीज़ को और एक बहुत बड़ा पूल जो पीछे छूट गया है, है ना, उसमें से जो बेहतर लोग हैं जो अब वर्तमान सरकार की नीतियों की, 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 के हामी हैं और उसकी प्रशंसा करते हैं, लेखकों के एक बड़े समूह को, ऐसे बहुत सारे लोगों को जो कि काम करना चाहेंगे, साथ में लेकर एक बड़ा अभियान करें। उसमें रविन्द्रनाथ टैगोर विश्वविद्यालय और एस आर सी, ये दो लोग और हमारा पूरा जो ग्लोबल नेटवर्किंग बना है उसको करें। अमिताभ सर, इस बीच में हमने जो हमने पुरानी डिजिटल प्राइमर बनाई थी, मैंने कुछ काम मैंने इसके कॉन्सेप्चुअल लेवल पे किया है, वो आपके सामने रखता हूँ। जैसे हम जो सर्टिफिकेट प्रोग्राम देंगे करेंगे उसके तीन लेवल होंगे, चार क्योंकि है नहीं, जो नीति के अनुसार भी चार नहीं बनते हैं, तो तीन लेवल होंगे। एक तो ए लेवल है जो कक्षा तीन के बराबर, बी लेवल कक्षा पाँच के बराबर और सी लेवल कक्षा आठ के बराबर। ये तीन लेवल पर ये प्रोग्राम चलेगा। तीनों, जैसे ए लेवल तीन महीने में हो जाएगा, बी लेवल तीन महीने में हो जाएगा और छः महीने में सी लेवल हो जाएगा। एक साल में हम पूरा डिप्लोमा प्रोग्राम भी, डिप्लोमा इन हिंदी जैसा भी कुछ दे सकते हैं, जो इस पर और पॉलिश कर सकते हैं। इसके कंटेंट को लेके भी का, काफ़ी विचार हो चुका है। कक्षा तीन की जो डिजिटल डिजिटल प्राइमर हम ही ने बनाई थी, मतलब AISECT ने बनाई थी, उसको बाहर निकाल के देख लिया गया है। तो वो भारत सरकार की जो प्राइमर थी उसका एनिमेशन और टेक्नोलॉजिकली डिसेमिनेशन की तरह की है, वो जो टाटा ने बनाई थी उससे बेहतर है और उसके बारह पार्ट हमारे रेडी हैं और ये डिजिटली लॉन्च की जा सकती है। उसके बाद के बारह पार्ट और हैं जिसके लिए एक टीम बना दी गई है कि वो जल्दी से उसे ख़त्म करे, तो अगले एक महीने में हमारे पास में पूरी प्राइमर यानी कक्षा तीन की सामग्री डिजिटली और ऑडियो वीडियो कंटेंट के फॉर्म में रेडी होगी। तो यदि कोई पूछता है कि आप तो कैसे करेंगे, तो हमारे पास प्रिंट प्राइमर भी है, प्रिंट प्राइमर ले लो, वो एस आर सी की प्रॉपर्टी थी तो उसको पॉलिश कर लो, और उसका डिजिटल वर्जन भी हमारे पास है और इसे हम कर सकते हैं। जो कक्षा पाँच और आठ का सवाल है उसमें ये लगभग तय हो गया है और सर भी उसे जानते हैं और मैंने भी बात की है कि जो नेशनल ओपन स्कूल है वो इस समय तीन पाँच आठ की सामग्री बना रहा है और वो आ, उसका जो हिंदी पार्ट है, मतलब उसमें जो हिंदी विषय है, यदि उसके विषय को हम लेते हैं तो कक्षा पाँच और कक्षा आठ की सामग्री जो शायद थोड़ी एनिमेटेड भी होगी और ज़्यादातर पी डी एफ फॉर्म में होगी लेकिन ऑनलाइन होगी, तो उसको हम अडॉप्ट करते हैं तो ए, बी और सी ये तीनों लेवल की सामग्री हमें मिल जाती है और हमें इसके लिए आ, किसी वैश्विक समुदाय की तरफ देखना नहीं पड़ता है, है ना। हालांकि जब वो यूरी बोत्रिकिन वगैरह आए थे और यूरोप की जो और विश्वविद्यालय आए थे तो वो बहुत सारी चीज़ें अडॉप्ट करते हैं, जैसे फिल्मी गानों का प्रयोग करते हैं, संगीत का प्रयोग करते हैं। उसके बदले हम अच्छी कविताओं का प्रयोग कर सकेंगे, हम सबटाइटलिंग का प्रयोग कर सकेंगे। कविता गाई जा रही है और सबटाइटल सामने आ रहा है, एक बार वो अक्षर पहचानने लगे तो जो ब्रज कोठारी का एक्सपेरिमेंट था जो इसरो के साथ उन्होंने किया था सबटाइटलिंग का, जिसमें आपने आपको याद होगा कि बाद में दूरदर्शन में जब ये होता था अपना कौन कौन से गीत आते थे ना उसमें, तो उसमें सब हाँ उसमें सबटाइटलिंग आना शुरू हुआ था और उनको उनको मानना था कि इसमें करोड़ों लोगों ने उसके माध्यम से हिंदी के अक्षर पहचानना शुरू किए और वो करना शुरू किया। तो हम मोड तो मोस्ट प्रोबेबली ऑनलाइन रखेंगे क्योंकि वो बहुत इजी होगा, और दूसरा इसमें लेवल मैंने लगभग तय किए हैं, कंटेंट लगभग तय किया है, और इसके पीछे जैसा किसी ने कहा बहुत संभावनाएं खुलती हैं, बहुत सी संभावनाएं खुलती हैं। मतलब ऑडियो वीडियो की संभावना खुलती है, भाषाई नेटवर्किंग की संभावना खुलती है, विदेशियों के नेटवर्किंग की संभावना खुलती है। इसमें आ, सर से यानी अमिताभ सर से मैंने ये भी बात की थी कि वो एक भारतीय भाषा मंच के मध्य प्रदेश के कन्वीनर हैं, तो हम शायद कुछ अन्य भाषाओं से हिंदी में आने के जो पोर्टल हैं, जैसे Tamil to Hindi, Malayalam to Hindi, है ना, इनका भी प्रयोग करना, इनसे एम ओ यू कर लेंगे अगर वो हैं। और अभी तो मैंने ये सोचा था कि हज़ार रुपये में हम एक एक व्यक्ति को रजिस्टर करते हैं, और अगर हम एक करोड़ कर पाते हैं तो हज़ार करोड़ हम जनरेट करते हैं जो लोगों से शेयर करेंगे। नहीं भी कर पाते हैं, मान लो हम एक लाख भी करते हैं, शुरू में हम टारगेट बढ़ा लेंगे लेकिन पायलट के रूप में एक लाख भी करते हैं, तो वो भी एक हज़ार लाख होता है जो दस करोड़ होता है। तो प्रारंभिक काम के लिए हमारे सेंटर्स को एक्टिवेट करने के लिए, तो इस बात से संजय जी बिल्कुल निराश ना हो कि सरकार ने ग्रांट बंद कर दी है। एक्चुअली सरकार ने ग्रांट बंद करके अच्छा किया है, क्योंकि आपको अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए कॉर्नर में जाना ही था। जितनी संस्थाओं के ग्रांट पहले लेते आए उन सबकी हैबिट ये हो गई थी कि ग्रांट लो, हवाई जहाज में घूमो घुमाओ, ये करो वो करो, लेकिन प्रोडक्टिविटी उनकी बहुत ही कम थी और जो पूंजी लग रही थी उसको वो पूंजी की तरह नहीं, अनुदान की तरह देखते थे। तो ये अपनी पुरानी डिबेट है और मेरा ख्याल है कि डिबेट अब किसी को क्लिंच करने की जरूरत नहीं, वो क्लिंच हो गई। और जो हम कहते थे शुरू से कि यार तुम लोग ये करोड़ों रुपए लेते हो, इसे पूंजी की तरह यानी स्कूल खोलो, विश्वविद्यालय बनाओ, पोर्टल खड़े करो और बहुत सारे ऐसे काम करो जो कि तुम्हें ग्रो करने में मदद करेंगे, तो वो नहीं कर पाया, वो लोग सब वॉश आउट भी होते दिखते हैं। खैर, तो हम लोग इसको इस तरह से करेंगे। और इससे उसके बाद में हम स्कूलिंग में चले जा सकते हैं। मतलब फॉर्मल एन आई ओ एस से हम ये भी बात कर रहे हैं कि वो पाँचवीं आठवीं की स्कूलिंग के लिए भी हमें आ, हमसे एम ओ यू करे। तो हम ग्रास रूट लेवल के ऑनलाइन स्कूल्स बड़े पैमाने पर, जो नया स्कूल का कॉन्सेप्ट था, जो फिजिकल कॉन्सेप्ट था, तो नया स्कूल के बदले हम एक स्कूलिंग का भी नेटवर्क और चेन बना सकते हैं। This this idea at present, मतलब आपने देखा होगा कि शिक्षा नीति के बाद में अपेक्षा ये की जा रही है कि आप बड़े काम करें, बड़ा इंटरवेंशन करें, और ग्रास रूट लेवल इंटरवेंशन को बहुत तवज्जो दी जा रही है। मतलब आप जो बड़े, मतलब हायर education वगैरह ठीक है, जिस पर ऐसा एक sub committee probably headed by Amitabh sir इसको करेगी, बातचीत शुरू करेगी, हम बहुत तेजी से इसमें मूव करें। दूसरा जो एक बहुत इंपॉर्टेंट काम इस समय है वो कौशल विकास को लेकर है, और उस पर भी बहुत ज़्यादा जोर है। आप देखिए कि जे एस एस सारे जितने जे एस एस हैं जितने जे एस एस हैं वो काफ़ी डॉर्मेंट स्थिति में है। पहली बात तो उनकी भी ग्रांट कम हो गई है, मतलब ग्रांट बहुत सारे जे एस एस बंद हो गए हैं और उनके पास विचार नहीं है, क्योंकि जे एस एस जो है वो नए और मॉडर्न कॉन्सेप्ट को अभी समझ ही नहीं पाया, तो वो कौशल विकास मंत्रालय में चले गए हैं। लेकिन हम एक बड़ा काम तो यहाँ से शुरू कर सकते हैं कि एस आर सी सारे जे एस एस मध्य प्रदेश के और छत्तीसगढ़ के, उनको उनका एक मीटिंग करे, फिजिकल मीटिंग भी करे और उनको नए आइडियाज से इन्फ्यूज करे। अब क्योंकि हमारे पास भी दो जे एस एस हैं, तो एक लोकल स्टैंड I हमारे पास है कि हम इसको कर पाएं। और कौशल विकास में अब जैसे <clears throat> S S C वगैरह से उनका कोई परिचय नहीं है, और अभी भी ये बात है, ये कल ही मैंने कहीं पे कहा, मतलब हमारे इंटरनल मीटिंग में कहा कि देखिए कि अभी भी एस एस सी का पूरा फोकस ऑर्गेनाइज सेक्टर की तरफ, मतलब एम्प्लॉयमेंट दिलवाना है तो ऑर्गेनाइज सेक्टर में दिलवाना है, एम्प्लॉयमेंट करवाना है तो वो कॉर्पोरेट की जो नेस्कॉम जैसी बॉडीज है वहां तक जाते हैं। लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में न तो अप्रेंटिसशिप स्कीम अभी लागू है, आप अप्रेंटिस सारे यदि एच ई जी में ही बनाएंगे और किसी ऑर्गेनाइज्ड उसमें ही बनाएंगे तो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए अप्रेंटिसशिप क्यों नहीं हो सकती? तो जे एस एस को बीच में लाने से हम अनऑर्गेनाइज सेक्टर का एम्प्लॉयमेंट और उसकी अप्रेंटिसशिप इसको पुश करेंगे, क्योंकि कौशल विकास मंत्रालय के पास में, एम एच आर डी के पास में नैप्स और नीम स्कीम है, तो इन स्कीम्स को लेके हम लोग जा सकते हैं और जे एस एस की नेटवर्किंग बड़े पैमाने पे कर सकते हैं। अभी सत्रह एस एस सीज के साथ हम लोग काम कर रहे हैं और करीब करीब पचास जॉब रोल्स पे काम कर रहे हैं। तो जे एस एस को जो आप ट्रेनिंग करनी है उसमें उसको ये जॉब रोल का कॉन्सेप्ट, एस एस टी का कॉन्सेप्ट, अप्रेंटिसशिप का कॉन्सेप्ट, इसको लाना पड़ेगा। और हम मतलब हमसे बेहतर अभी समझ रखने वाला देश में इसको लेके कोई नहीं है। विश्वविद्यालय बिल्कुल नहीं समझते इस बात को।
अधिकतर जो कौशल के लोग हैं वो नीम को नहीं समझते और कुछ जो नीम के लोग हैं वो उनको आने भी नहीं दे रहे हैं। तो मेरे ख्याल है we are in the best position. और सहस्रबुद्धे जी से अमिताभ बात भी कर सकते हैं, वो भी इसमें ज़रूर आना चाहेंगे और कुछ बातें करेंगे। तो मेरा ख्याल है कि हमको दूसरा जो एरिया खोलना चाहिए वो कौशल विकास का, जिसके लिए कि मैंने प्रस्तावित किया था कि सिद्धार्थ आएंगे तो रेडी नॉलेज है उनके पास में, और उनके साथ साथ बहुत सारे और लोग भी आ जाएंगे, AISECT नेटवर्क भी आ सकता है, तो वो ज़्यादा बेहतर हो। तीसरी बात जो सबसे ज़्यादा बल है इस समय, तीसरी बात वो उद्यमिता का है कि यार उद्यमी बनाओ, उद्यमी बनाओ, मतलब क्रिएट एंटरप्रेन्योर्स। तो अभी तो वीमेन एंटरप्रेन्योर्स को लेके हम लोगों को काफ़ी प्रशंसा मिली और आ, हम लोग लगभग आइडेंटिफाई भी, कम से कम विश्व के बारह संस्थानों में तो आइडेंटिफाई हुए ही हैं। फाइनल सिक्स में आते हैं कि नहीं आते एक अलग बात है, लेकिन आ, महिला उद्यमिता को लेकर, सामाजिक उद्यमिता को लेकर दो सेंटर्स हम खड़े कर रहे हैं जो अटल इंक्यूबेशन Center में होंगे और उस पर हमको अब नेशनल कॉन्फ्रेंसेस करने हैं। यदि हम उद्यमिता को पकड़ लेते हैं तो फिर समर्थ भारत अभियान, उद्यमिता और अपने individual entrepreneurs, farmers clubs, producer organisation, ये सारी चीज़ें एग्री के फॉर्म में खुलती हैं। और इसके लिए अपने पास कम से कम पांच विश्वविद्यालय तो हैं ही जहाँ पर ये केंद्रीकृत रूप से इनका इनका विस्तार किया जा सकता है। एस आर सी अगर यहाँ रहता है तो एस आर सी अपने हब्स मतलब स्पोक जो है वो इन विश्वविद्यालयों में बना सकता है। प्रधानमंत्री कौशल केंद्रों से आपको कौशल उद्यमिता के लोग मिलते हैं, उनकी नेटवर्किंग कर सकते हैं। तो यूं एस आर सी का भविष्य बहुत उज्जवल है। और विनय ने बहुत अच्छी बात कही कि जो अपना लोक संस्कृति केंद्र है और जो हमारे ये प्रवासी भारतीय शोध केंद्र है और जो जो हैं, तो वो केंद्र भाषा शिक्षण केंद्र है, ये अपन ने अपने यहाँ इस बीच में खड़े किए हैं और काफ़ी नेटवर्किंग इधर पांडुलिपियों का भी काम हो सकता है कि पांडुलिपियों संग्रहण किया जाए, जो अभी बिखरी हुई पांडुलिपियां उनका संग्रहण किया जाए, उनका प्रकाशन किया जाए। तो ये सारे काम की एनर्जी आपको टैगोर इंटरनेशनल Center में स्थापित सारे केंद्रों से मिलती है। तो तीन दिशाएं संक्षेप में, एक भाषा शिक्षण का बड़ा काम हाथ में लें और हिंदी को पकड़ें। दूसरा, कौशल विकास के लिए जे एस एस की नेटवर्किंग करें और हम खुद भी कौशल विकास के लिए हम खुद भी अप्लाई करें जे एस एस के लिए, आपको एक आध जे एस एस जरूर मिल जाएगा। तो ये प्रारंभिक दिक्कतें उससे खत्म हो जाती हैं। तीसरा, हम उद्यमिता का विस्तार करें अटल इंक्यूबेशन के माध्यम से। तो एक बहुत शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाया जा सकता है जिसमें एक दिन का एक्सपोजर तीन दिन का थोड़ा बड़ा एक्सपोजर। मेरी आवाज़ आ रही है ना?
हाँ आ रही सर।
हाँ, क्योंकि हमारे लाइट चली गई है पर पर कनेक्टिविटी बनी हुई है।
हाँ आवाज आ रही जी।
तो फिर पंद्रह दिन का प्रोग्राम, और ये चार्जेबल बेसिस पे भी हो सकता है, अलग अलग कैटेगरीज के लिए हो सकता है, फार्मर्स के लिए हो सकता है, आ, महिलाओं के लिए हो सकता है। हम शुरू कर रहे हैं अटल इंक्यूबेशन की ओर से अपने सेंटर्स के लिए एक one day, two day, five day exposure program, skill पर भी हो सकता है। तो ये जो है ये इसके लिए इंक्यूबेशन Center बहुत काम आएगा। और फिर कुछ लोग अगर आप अपना वो डालना भी चाहते हैं, उद्यम डालना चाहते हैं, तो हमने करीब करीब पंद्रह सोलह सौ प्रोफाइल्स इकट्ठे किए हैं जो कि इंडिविजुअल उद्यमी अपने सेक्टर में डाल सकता है। वो आगे की बात है। तो अगर हम भाषा शिक्षण के लिए अमिताभ सर की लीडरशिप में, कौशल के लिए सिद्धार्थ के साथ में, उद्यमिता के लिए नितिन के साथ में, और कल्चरल उसके लिए विनय के साथ में, सत्येंद्र खरे के साथ, ऐसी छोटी टीम्स बना के प्रोग्राम ऊपर लाते हैं तो फिर फंडिंग की भी बहुत संभावनाएं हैं। अभी नई शिक्षा नीति में उच्च शिक्षा पे बहुत बात हो रही है, स्कूल शिक्षा पे भी बात हो रही है, adult education पर कोई बात नहीं हो रही, and it has been put on the back burner. इसको अगर हम प्रदेश के माध्यम से और अन्य चीज़ों के माध्यम से वाइब्रेंट बनाते हैं तो you can easily be the leader in this. तो भगवान कृष्ण की बहुत पुरानी स्टोरी है कि वो जब ये गए दुर्योधन मांगने तो उन्होंने कहा कि मुझे अपनी सेना दे दीजिए और ये दे दीजिए। उन्होंने कहा ये सब ले जाओ भाई, लेकिन मुझे नहीं, मतलब मैं नहीं तुम्हारे पास आऊँगा। तो अभिव्यक्ति संसाधन केंद्र का एक बेसिक बात ही है कि वो बैनर है, उस बैनर की ताकत समझना है। जब मैंने ये कहा कि हम इसको इसमें लेके आएंगे R N T U में, तो R N T U में मैंने अपने मित्रों से ये कहा कि आज हमें लग रहा है कि हमें सैलरी देनी पड़ रही है, कि हमें ये देना पड़ रहा है, लेकिन उस बैनर की अपनी ताकत है, इनहेरेंट ताकत है। और साल दो साल बाद आप देखेंगे कि आपके स्टूडियो के लिए भी और बाकी सभी विभागों के लिए भी उससे बड़ी मदद मिलती है, और वो बैनर को हम और मजबूत करने की कोशिश करेंगे, ऐसा मेरा मानना है। राग भी साइंस कम्युनिकेशन को लेके, अब जैसे कल कल मैंने अब, आजकल अपने बच्चों के साथ थोड़ा समय मिलता है, तो मैंने देखा कि कई महिलाएं और साइंस कम्युनिकेटर्स बच्चों के लिए इतनी सुंदर किताबें लिख रहे हैं, मतलब जैसे हिस्ट्री ऑफ साइंस पर या इवोल्यूशन ऑफ अर्थ पर, है ना, जहाजियों की शुरुआती जहाजी यात्राओं के ऊपर बहुत सुंदर पिक्टोरियल किताबें लिखी गई हैं। तो एक और एरिया खुलता है जो विज्ञान कम्युनिकेशन का भी है, बच्चों तक पहुंचने का भी है, और मेरा ख्याल है कि ये सारी चीज़ें हैं। आ, हम लोग कितना कर पाएंगे ये बात अलग है, लेकिन पहले तो हमारा विजन बड़ा कर लें। और इसका एक प्रॉपर वो करें, शायद कुछ मैन पावर भी और लाएंगे हम लोग। और आज का वैसे लक्ष्य ये था कि इस कमेटी को स्ट्रीमलाइन कर लिया जाए, क्योंकि ये कमेटी के गवर्नमेंट के लोगों को जाने के बाद में ये डॉर्मेंट हो गई थी और उसमें ये हिल रही थी, इधर उधर हिल रही थी। तो उससे ये समस्या थी कि जो विचार मंथन के लोग हैं वही अब कम पड़ रहे थे और दिशा क्या हो इसमें भी समस्या आ रही थी। तो सबसे अच्छा स्टेप तो आज ये है कि ये कमेटी फॉर्म हो रही है, सबके फीस वगैरह चेक कर ली जाए, आपकी ऑडिटेड ऑडिट वगैरह करा लिया जाए और सबमिशन करके एस आर सी की इस कमेटी को रेगुलेट कर लिया जाए, है ना, और फिर हम इन सारी दिशाओं में काम करना शुरू करें। तो मैं बहुत आभारी हूँ कि आप सबने एक बार पुनः एस आर सी को खड़ा करने का तय किया और मुझे मुझमें थोड़ा विश्वास और जताया। लेकिन पेरेंट बॉडी में तो मैं था ही, लेकिन इसमें अब क्योंकि ये है ही आर एन टी यू में तो ज़्यादा मदद मिलेगी और इस पर कुछ दिशाओं पर पहले से ही लोगों से बात हो रही है, तो उन सबको हम लोग आगे बढ़ाएंगे। तो thank you so much, धन्यवाद। ये जितना मैंने बताया इसके लिए आप खूब सारा मटेरियल इकट्ठा करिए संजय जी, है ना।
जी सर।
टेस्ट असेसमेंट जैसे यूरोप के लोग कह रहे थे कि जैसे अंग्रेजी का टेस्ट अमेरिका में होता है, भारत आने के लिए हिंदी का टेस्ट होना चाहिए, और ऐसा कोई टेस्ट नहीं है, स्टैंडर्ड टेस्ट नहीं है कि आप भैया हिंदी हमारी थोड़ा सीख के आओ। और जो सीखना शुरू करते हैं चाइना में या कि यूरोप में, उनके लिए कोई स्टैंडर्ड प्रोविजन नहीं है। शायद हम स्टैंडर्डाइजेशन की तरफ भी आगे बढ़ सकते हैं। खैर, विचार बहुत सारे हैं, फिलहाल सबको बहुत धन्यवाद। सब लोग स्वस्थ रहें और मैं भी ठीक हूँ और मैडम भी ठीक है। अब एनर्जी लेवल भी हमारे अच्छे हैं, तो मैं एक एक घंटे दो घंटे ऑफिस आना शुरू करूंगा, आप सबसे मुलाकात होगी। Thank you so much, नमस्कार।
सर बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने एक बड़ा विजन हम लोगों के सामने रखा है और इससे बहुत सारे जो काम है वो होंगे और बहुत सारी जो नई दिशाएं हैं वे हम लोगों को मिलेगी। और हम निश्चित ही जो एक उहापोह में थे और एक उसमें थे कि किस तरह से हम लोगों को आगे जाना है, तो एक नई दृष्टि भी आज हम लोगों को मिली है, एक नई ऊर्जा मिली है। और चूंकि एक फिर से हम एक बड़े नेतृत्व के साथ में एस आर सी को आगे लेके जाएंगे और जो अभी काम हम लोग कर रहे हैं, जैसा कि आपने बताया, भाषा शिक्षण को लेकर भी प्राइमर को लेकर काम प्रारंभ हो गया है और बाकी सातों केंद्रों को लेकर तो हम लोग मदद कर ही रहे हैं, तो इसको और भी बेहतर ढंग से हम लोग कर पाएंगे। आज ये सारा एक नई ऊर्जा, एक नई दृष्टि आपके विचारों से हम लोगों को मिली है। आपका बहुत बहुत हार्दिक आभार सर। और आ, मैं चाहूँगा कि सर इसके साथ में आ, हम लोगों को सर एक ई सी भी इसकी एक छोटी आ, बनाना चाहिए, साथ में एक एक इसी भी का भी निर्माण हो सकता है, क्योंकि पहले भी रही है, क्योंकि उसमें बड़ा पैसा।
अगर आपने सोचा है सोचा है तो कोई प्रस्ताव कर दीजिए। मुझे तीन, तीन लोग तो बहुत ही स्पष्ट दिखते हैं, जैसे मैं, अमिताभ सर और आप आप सेक्रेटरी हैं अभी, तो आप सचिव बने रहेंगे।
हाँ सर, एक इसकी। जी सर, जी सर। जी सर, जी।
आपको जो जॉइंट सेक्रेटरी, ट्रेजरर और दो मेंबर और लेने, आप प्रस्ताव कर दीजिए किसको लेना चाहते हैं।
हाँ हाँ सर।
हाँ, एक बात मैं कह रहा था कि अभी हम जो हमारे पास कॉर्पस फंड है, आ, मैंने अपने आ, समय में एक करोड़ रुपए इकट्ठा करवाया था।
हाँ सर।
एस आर सी अगर तीन साल चल सका है तो इसी कारण, क्योंकि वो पैसा था, नहीं तो वो बहुत दिक्कत में आता।
जी सर, जी सर।
अभी हम लोग कॉर्पस को टच नहीं करें, मैं ये कह रहा था।
जी सर, जी।
जैसे उसका पैसा खर्च न करें, आप छब्बीस लाख छब्बीस लाख रहने दीजिए, उसको किसी बैंक में आप ब्याज वगैरह ले सकते हैं, अभी उसको वहीं रहने दीजिए।
हाँ। जी जी जी।
दूसरा, एक बार आप जाके ज़मीन देख आइए।
हाँ सर।
प्रॉपर्टी को लेकर मुझे लगता है तीन बड़ी चीज़ें हैं इनके पास में। एक तो गाड़ी थी जो संजय, हाँ, दो गाड़ियाँ थी वो संजय यूज़ कर रहे हैं।
दो गाड़ी है।
ज़मीन है, ज़मीन बाईपास के ऊपर है, अब इस समय बड़ी कॉस्टली ज़मीन होगी, तो उसको एक बार लेके फेंसिंग करवा लिया जाए, उसको अपने कब्जे में लेना चाहिए।
जी सर।
वो कहाँ है उसको लोकेट करो ठीक से। और तीसरा, ये जो पैसा है इसको अभी यूज़ ना किया जाए, क्योंकि अब आप लोग की सैलरी का इशू नहीं रह गया है, तो वो पैसा अभी रखा जाए, क्योंकि अगर हमें उसे सीड मनी के रूप में कहीं यूज़ करना है तो फिर वो वहाँ पर हम लोग करेंगे।
जी जी। जी जी सर।
और एक लाइब्रेरी थी, अच्छी है वो, तो लाइब्रेरी आ गई है, उसको टैगोर Center में शिफ्ट कर रहे हैं, तो वो शिफ्ट करवा दीजिए, विनय बता देंगे कहाँ आना है, तो उसको टैगोर Center में मर्ज करा दीजिए।
जी
गाड़ियाँ दो हैं, एक गाड़ी आप यूज़ करिए, एक गाड़ी डिपार्टमेंट को या विश्वविद्यालय को दे दीजिए, वो यूज़ करेंगे, है ना, उसका मेंटेनेंस भी करेंगे।
जी सर।
मैं मैं आप टैगोर Center को भी दे सकते हैं कि उनको मूव करना पड़ता है, तो डिपेंड करता है क्या करना है, ये करेंगे।
जी जी। जी सर।
इसी को लेके जॉइंट सेक्रेटरी को लेके आपका क्या विचार है? आप
सर आप, मुझे लगता है सर ये प्रस्ताव।
अच्छा, ऐसा आज ये ये अनुमति दे दीजिए संजय को कि वो प्रस्ताव कर दें, वो बाई सर्कुलेशन उसको हम लोग प्रस्तावित कर देंगे।
जी
ऐसा फंक्शनल जॉइंट सेक्रेटरी चाहिए जो कि उनके आसपास ही रहे और काम करे। फिर एक ट्रेजरर चाहिए जो कि इसको फंड में सिग्नेटरी होगा, तो वो भी आसपास का व्यक्ति होना चाहिए। दो मेंबर जो इसकी फंक्शनैलिटीज को लीड करेंगे वो भी होने चाहिए। तो मेरा ख्याल है आप सोच के कर लीजिए और लोगों से बात कर लीजिए, और फिर बाई सर्कुलेशन उसको अप्रूव करा लीजिएगा,
जी जी सर।
पर सबमिशन के पहले वो कर लेना कि रजिस्ट्रार के यहाँ ई सी भी जाए और जनरल बॉडी भी जाए, ये अपने को देखना है।
जी जी
और ज़मीन ज़रूर दिखाइए कि कहाँ पर आपकी ज़मीन, ज़मीन के कागज़ कहाँ हैं वो आप, हाँ तो आपके पास होने चाहिए वो वो अब कम से कम एक आध करोड़ की ज़मीन होगी जहाँ पर वो है उस जगह पर।
जी सर। हाँ वो हमारे पास। जी सर।
और एक अमिताभ सर के साथ में भी बैठकर बात हुई थी, क्योंकि सीठा जी का हम लोगों के साथ में, और खासकर सर मेरा तो लगातार उनसे एस आर सी के दौरान मिलना जुलना रहा, और अभी भी आप आपसे बात करके फिर मैं सीठा जी के घर भी मिल के आया हूँ सभी।
हम्म
और चूंकि सीठा जी का भी एक बड़ा योगदान हम लोगों के साथ में रहा, हमारे हर छोटे छोटे कामों में आ, उनकी मदद मिलती थी, और आ, रोज ही लगभग हर दो चार दिन में बातचीत होती थी। और हम चाहते हैं कि सर चूंकि एस आर सी हमारी अपनी काम करती रहेगी, तो हम आगे सीठा जी की स्मृति में भी कोई एक का, एक कार्यक्रम या एक अवार्ड हम लोग देंगे।
हम्म बिल्कुल
ये एक प्रस्ताव है कि ताकि हम लोगों के साथ में सीठा जी हमेशा रहेंगे, और ये एक रहेगा कि हम कम से कम साल या दो साल में एक बड़ा आयोजन करेंगे, तो उसमें जैसा कि अमिताभ सर ने भी कहा था कि ये प्रस्ताव आना चाहिए।
बिल्कुल करना चाहिए। एक लेक्चर सीरीज तो कर ही सकते हैं, साल में एक लेक्चर उनके नाम पर, उस समय ही किसी को अवार्ड भी दे सकते हैं।
हाँ
यदि आप इसका इसका क्षेत्र यही रखें, साक्षरता, भाषा शिक्षण,
जी सर, जी सर, हाँ हाँ सर,
महिला उद्यमिता, इस तरह का कुछ रखें तो विषय जो सामाजिक कनेक्टेड हो, विज्ञान लेखन, इस तरह की टेक्नोलॉजी पर लेखन।
जी सर, जी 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 सर, जी
सीता जी को टेक्नोलॉजी लेखन पर पुरस्कार मिला था गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश वाला, तो
हाँ बिल्कुल, हाँ मध्य प्रदेश।
भाषा का टेक्नोलॉजी में प्रयोग, टेक्नोलॉजी का भाषा में प्रयोग, ऐसी चीज़ों पर भी हो सकता है, जरूर किया जाए। It's a welcome suggestion.
Thank you sir. और चाहूँगा अमिताभ सर,
अमिताभ भी और कोई और व्यक्ति अब इस समय और कुछ ऐड करना चाहे तो करें।
हाँ जो भी, हाँ जी सर,
अच्छी बातें सर आपने रखी है। मुझे लगता है कि समय की गरिमा भी अब हम लोगों को, क्योंकि आप कह चुके हैं अपनी बात।
हम्म
मैं एक दो बातें कहता हूँ सर आपकी बात से जो निकली है और मुझे समझ में आई है कि एक तो हमारे को जो संजय जी नया एन सी एफ ड्राफ्ट हो रहा है उसमें थोड़ा हस्तक्षेप देना चाहिए।
जी
तो एन सी एफ के ऊपर अपन एक कमेटी बना देते हैं और कक्ष, कम से कम कक्षा पाँच तक के लिए हम कुछ कहने के लिए अपनी बात रखते हैं यहाँ पे, क्योंकि अभी ये इस पे चर्चा चल रही है बहुत सारी। दूसरा जो ये आपने चैप्टर इक्कीस की बात की थी एन ई पी की, उसका इक्कीस पॉइंट छह सात आठ बहुत अच्छे से अपने पढ़ लेना चाहिए, जिसमें adult education सेंटर्स की बात हो रही है।
जी
उसमें सर चैप्टर इक्कीस जैसा कि संजय सर ने कहा था एन ई पी में, वो adult education के ही ऊपर है और इसको एक्सटेंशन पार्ट माना है education डिपार्टमेंट ऑब्लिक फैकल्टी का। तो उसको इस्टेब्लिश करना अपने विश्वविद्यालय में अपना काम होना चाहिए कि हम उसमें adult education सेंटर इस्टेब्लिश करें हमारे यहाँ।
education डिपार्टमेंट में।
बिल्कुल बिल्कुल।
और ये आपने सर जो एस एस सी की बात की थी कि स्किल में एस एस सी लाना चाहिए, मुझे लगता है कि अपन जन शिक्षण संस्थान को एस आर सी के साथ लेते हुए विश्वविद्यालयों के सर्टिफिकेशन को, क्योंकि
हाँ, नहीं, मेरा मतलब वही था, मैं कह रहा था उनको मालूम नहीं है ये बात क्या था।
हाँ, क्योंकि एस एस सी वगैरह इतनी, और ये बहुत बड़ा एरिया खुलता है सर इससे। संजय सर ये बड़ा ही उत्साहित करने वाला काम होगा और ये इसकी क्षमता लाखों से अधिक होगी। मैं करोड़ नहीं बोल पा रहा हूँ, लेकिन ये मानता हूँ कि जिस तरीके से बगैर सर्टिफिकेशन का वर्कर हमारे यहाँ है और उसके पास कुछ आर पी एल की भी बात होती है, तो स्किल डेवलपमेंट में जन शिक्षण संस्थान को पार्टनर बनाते हुए हमारे, क्योंकि वो छत्तीसगढ़ में है दोनों हमारे को जो आवंटित हुए वहां का तो तत्काल नेटवर्क बना देना चाहिए, तत्काल सीवी रमन में उसे हाउस कर देना चाहिए और हमें मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के दोनों विश्वविद्यालयों में इसमें काम शुरू कर देना चाहिए। इसलिए सर छत्तीसगढ़ विश्वविद्यालय में तत्काल एक हमारे एस आर सी की पीठ बना दीजिए और एस आर सी में को वहां एक्टिव कर दीजिए और उन दोनों जन शिक्षण संस्थान को संजय सर हम उस एस आर सी से तत्काल जोड़ दें और छत्तीसगढ़ का नेटवर्क तो हम सबसे पहले खड़ा कर दें, क्योंकि वहाँ एक अलग वातावरण है, मध्य प्रदेश का एक अलग वातावरण है।
जी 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 जी
और उद्यमिता में न्यू लिटरेट की बहुत सारी बातें हैं सर, बहुत अच्छी बातें आपने कही, वास्तव में बहुत अच्छा दर्शन इसको मिलता है। मेरे को पास एक दो चीजें थी, बहुत बढ़िया, नया उत्साह देगा और एनर्जी देगा।
जी
धन्यवाद संजय जी।
बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया। फिर ये संजय, जिसको अपन डिपार्टमेंट ऑफ education कह रहे हैं, उसमें centre for adult and continuing education है, ये बना लिया जाए।
हाँ सर।
अच्छा, अभी नोडल नोडल एजेंसी कौन है adult education की एम एच आर डी में?
जी सर। सर वहाँ तो उन्होंने एन सी ई आर टी को कर दिया है पूरा काम।
हाँ, तो वो जरा अमिताभ सर को बताना कि adult education की ड्राइव को कौन ड्राइव करेगा।
हाँ सर। जी जी।
तो एन सी ई आर टी तो शायद एन सी एफ, ये जो अमिताभ बोल रहे हैं करिकुलम फ्रेमवर्क बनाने की, वो एजेंसी पहले भी रही है, तो करिकुलम फ्रेमवर्क बना रही होगी शायद, इसलिए कहा होगा।
जी जी।
लेकिन कोई नोडलाइजिंग एजेंसी होगी ना एम एच आर डी में, जैसे पहले डायरेक्टर ऑफ adult education होती थी, तो डायरेक्टरेट का क्या हुआ?
जी जी। सर हाँ वही, अब तो उन्होंने उसको पूरा खत्म ही कर दिया वहाँ पे।
कुछ बना होगा, जैसे इसमें से कौशल निकल के कौशल मंत्रालय में चला गया और एम एच आर डी के कुछ लोग कौशल मंत्रालय में चले गए।
जी। हाँ सर। जी सर। जी सर।
यदि एन ई पी का हिस्सा adult education है, तो उसके लिए कोई नोडल पॉइंट भी होगा।
जी सर।
और it can't be N C E R T, N C E R T curriculum framework जरूर बना रहा होगा, लेकिन होगा, और करिकुलम फ्रेमवर्क पर हस्तक्षेप करना है तो वो तो एक बात है ही कि उसको अपन भेजना चाहिए।
जी सर।
नोडलाइजिंग एजेंसी तक ये सूचना जाए कि हमारे विश्वविद्यालय में ये Center बन गया है, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसको उसको मतलब यू जी सी में जाना है कि कहाँ जाना है ये देखो, और बना के उसमें ये ये काम लिए जा रहे हैं, ऐसा करके एक first letter at director S R C आपको भेजना चाहिए। हिंदी में भेजिए, वो कोई बात नहीं है, लेकिन हमारा एस आर सी विश्वविद्यालय में प्रस्थित हो गया है, हमारे एस आर सी ने ये ये काम शुरू किए हैं, हमारा प्लान ये है और हमारी एक्सपर्टीज इस तरह से है।
जी जी।
ये एक अच्छा हिंदी का विस्तृत लेटर बना के नोडल एजेंसी को भेजो, तुम्हारी उपस्थिति दर्ज हो, और उसी की कॉपी स्टेट गवर्नमेंट को भी दो कि ये ये दर्ज हो।
जी सर।
तो स्टेट गवर्नमेंट की जब मदद लेनी है, वहाँ की मदद लेनी है, तो हम पहले ही आगे दिखें, इसके पहले कि और लोग शुरू हों और मतलब सोचना शुरू करें।
जी
और दूसरा जे एस एस का नेटवर्किंग जरूर करो। तीसरा जो आप बना रहे हैं विनय यहाँ पे, वो सी वी रामन विश्वविद्यालय में जरूर रिप्लिकेट किया जाए।
जी जी।
तो एक व्यक्ति सी वी रामन में जाके यही काम शुरू करे। संजय के पास व्यक्ति हैं ऐसे जो जाने को तैयार हैं, तो वो बिलासपुर में खड़ा करे, है ना।
जी।
बिलासपुर वाइब्रेंट था, मतलब छत्तीसगढ़ बहुत वाइब्रेंट था लिटरेसी को लेके, तो वहाँ के लोग मिल जाएंगे। एस आर सी रायपुर का क्या हुआ संजय?
सर, एस आर सी रायपुर तो बंद हो चुका है सर।
हाँ, क्योंकि ललित सुरजन, हाँ
इंदौर भी बंद हो गया है। इंदौर भी खत्म हो गया।
ललित सुरजन दिवंगत हुए,
हाँ, तो वहाँ तो बंद है पूरा।
और आ, आ, मेरे ख्याल है कि तुहिन अब वहाँ नहीं रहे होंगे।
हाँ, तुहिन तो वहाँ तो कुछ।
नहीं नहीं, हमको अलग तुहिन को नहीं लेना है, हमको किसी और को वहाँ भेज कर खड़ा करना है इसको, ठीक है ना।
जी सर।
हाँ।
तो ये Center जरूर बनाया जाए जो अमिताभ सर ने कहा, और बल्कि उसकी सूचना देना आवश्यक है।
जी सर।
जो भी नोट, तो पता करो कि स्ट्रक्चर क्या इमर्ज हो रहा है।
जी जी जी।
हाँ, स्ट्रक्चर क्या इमर्ज हो रहा है पता करो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेवल पर, कि एन ई पी का पार्ट है तो वो जाएगा तो नहीं, नया स्वरूप बदल के आएगा।
जी सर।
और adult education सेंटर्स की अगर बात हो रही है तो हमारे पास वनमाली संयम केंद्र हैं, हमारे पास और सेंटर्स हैं ऐसे जहाँ पर बल्कि AISECT के भी कुछ सेंटर्स पंचायतों में हैं, तो हम तो वहाँ लीड ले सकते हैं और ऑनलाइन डिलीवरी करते हुए तो बहुत तेजी से लीड ली जा सकती है।
जी जी।
तो मेरा ख्याल है कि इसको
पांच कोर्सेज की बात हो रही, सॉरी सॉरी आप कुछ कह रहे थे सर।
नहीं नहीं मैं यही कह रहा था।
एन ई पी में इक्कीस पॉइंट सेवन में मैं उसको एक्चुअली मैंने खोल लिया है इस वक्त। इक्कीस पॉइंट फाइव में पांच कोर्सेज की बात, प्रोग्राम्स की बात हो रही है सर adult education में।
हाँ Correct,
foundation literacy and numeracy जो पहले पुराना था, जिसको adult, इसको बहुत बड़ा कर दिया।
वो कक्षा तीन है, कक्षा तीन है वो। हाँ
दूसरा भी दूसरा है ये क्रिटिकल लाइफ स्किल, ब्रैकेट में including financial literacy, digital literacy, commercial skills, health care and awareness, child care and education and family welfare.
हाँ Exactly, वाह,
कितना बड़ा कर दिया। C, vocational skill development, bracket में with a view towards obtaining local employment.
Correct
D, चौथा number, basic education including preparatory, middle and secondary stage equivalency.
Correct correct,
कितनी बढ़िया चीज है ये। आप देखिए, आप जो कह रहे हो सर वो डी में चौथे पॉइंट में है शामिल।
एग्जैक्टली, उसी जगह, उस जगह
और पांचवा, continuing education including engaging holistic and education courses in art, science, technology. बहुत बड़ा कर दिया इसको,
वो तो एन एस क्यू एफ में चले जाएंगे और लेवल्स वहाँ दसवीं बारहवीं के लेवल करेंगे और आगे बहुत जा सकते हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो पूरा फ्रेमवर्क उपलब्ध है।
जी सर।
इससे इससे एक इम्पॉर्टेंट बात जो मुझसे छूट गई थी वो एक, वो और नोट करो कि एस आर सी तत्काल कुछ कोर्सेज लॉन्च करे ऑनलाइन, मतलब भाषा शिक्षण के अलावा इन एरियाज में हम शॉर्ट टर्म कोर्सेज तीन तीन महीने वाले सर्टिफिकेट प्रोग्राम लॉन्च करें।
जी सर। जी जी
ये हमारा हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट, हमारा शिक्षा विभाग, हमारा कल्चर डिपार्टमेंट इनको ले ले और शॉर्ट टर्म कोर्सेज करना शुरू करे, है ना। ये भी, और वैसे हमको एक वन ईयर डिप्लोमा प्रोग्राम इस नई पॉलिसी के अंतर्गत विभाग की ओर से लॉन्च करना चाहिए, जो कि पहले से ही लोग काम कर रहे हैं। जैसे तुम लोग को मैंने करवाया था बरकतुल्ला में भेज के, एक साल का प्रोग्राम करवाया था ना, post post graduate diploma in adult education.
जी सर। ji ji हाँ जी सर।
ऐसा diploma in P G diploma formally एक साल का लॉन्च करे डिपार्टमेंट, और ये शॉर्ट टर्म प्रोग्राम जो पांच छः पांच एरियाज सर ने बताए हैं उनको पकड़ के किया जाए।
जी बिल्कुल।
I think you have a great future, a great future.
जी जी
बहुत बढ़िया। ये ढूंढ लो सर, आप मदद करिएगा अमिताभ सर कि इसकी नोडलाइजिंग एजेंसी कौन है अभी एम एच आर डी में और
जी
करेक्ट करेक्ट
ऑफिसर कौन।
करेक्ट करेक्ट।
ठीक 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 है भाई। तो एनी मोर आइडियाज?
सर मैं ये जोड़ना चाह रहा था कि अभी आपने जब बहुत सारी दिशाएं <clears throat> बहुत सारे क्षेत्रों की बात की तो उसमें बच्चों की बात भी आपने की थी, और वो बहुत ही महत्वपूर्ण एक ऐसा आयाम है जिस पर कि हमको और अधिक काम करने की दरकार भी है।
जी जी जी।
क्योंकि संतोष कौशिक इन दिनों मेरे कमरे में बैठते हैं और मेरी उनसे लगातार बातचीत भी होती है, और एक बड़ा असाइनमेंट जो आपने उनको दे रखा है उस पर वो काफी सीरियसली काम अब काफी कर रहे हैं।
हम्म हाँ हाँ, उनको बुलाने वाला हूँ।
आ, जी, तो मुझे लगता है कि सर हम लोगों ने जो विश्वरंग में भी जो बच्चों को लेकर एक पूरा का पूरा अलग सा हमने एक सेगमेंट बनाया था, बच्चों को लेकर भी हम गए थे।
हाँ जी
मुझे लगता है कि उनके गीतों को लेकर, उनसे बातचीत को लेकर, इन इन चीजों को थोड़ा सा और गंभीरता और, और गतिशीलता से मुझे लगता है कि हमको अपनाने की आवश्यकता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक प्रयोग सर हम लोगों ने अभी इन दिनों जब लॉकडाउन था और तब हम लोगों ने टैगोर प्रणति का कार्यक्रम किया था, तब अशोक भौमिक जी ने टैगोर की चित्रकला पर बोला था, उसमें मैंने कुछ काव्य पाठ भी टैगोर की कविताओं का रखा था, और उसमें वो विहान वाली तनिष्का जो छोटी बेटी है बच्ची, उसको मैंने कुछ कविताएं दी थी और उसने वो रचना पाठ किया था, उसको बहुत अप्रिशिएट किया सर लोगों ने।
हाँ, जी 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 बिल्कुल
मुझे लगता है कि ऐसे नए बच्चे, ऐसे टैलेंटेड बच्चे, वो किस तरह से हमारे इन कामों से जुड़कर भी हमारी मदद कर सकते हो कि इन बच्चों को भी बहुत जल्दी लोग काफी इनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, इनके स्किल को लेकर, इनके टैलेंट को लेकर। तो मुझे लगता है कि शायद ये काम भी हमको करना चाहिए। जी
बिल्कुल। एक्चुअली हमारा स्टूडियो और हमारी कैपेबिलिटीज बहुत अंडर यूटिलाइज्ड हैं। अगर हम ढंग से काम करें तो हम सत्येंद्र खरे की तरह काफी उससे अर्निंग्स कर सकते हैं, लेकिन <laughs> सत्येंद्र खरे भी अपना एक थोड़ा माइट उसके पीछे लगाएं। He should activate our studios.
ji.
Now we have got good editors. चार नए एडिटर्स हमारे काम कर रहे हैं, तो उसकी कोई दिक्कत नहीं है।
जी।
वो एक यहीं से गया है सर।
<clears throat> हैं तुम्हारे यहाँ?
हाँ, हाँ।
<laughs>
<laughs> पहले यहाँ काम करता था प्रचार में।
हाँ।
Your loss is our gain. ठीक है संजय, अब मेरा ख्याल है कि विचार आ गए हैं, आप धन्यवाद दीजिए और सारे डॉक्यूमेंटेशन और मिनिटाइजेशन करके सबसे पहला काम है कि सबमिशन किया जाए, जिससे कि रजिस्ट्रार के यहाँ आप ठीक हो जाएं और फिर विभागीय मीटिंग करके एक ब्रॉडर मीटिंग सिर्फ प्रोग्राम पे की जाए, जिस पे कि हम प्रोग्राम पे बात करेंगे।
जी जी सर, जी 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 बिल्कुल।
Thank you, मेरी ओर सबको धन्यवाद। संजय औपचारिक धन्यवाद देंगे। जी
तो बहुत बहुत हार्दिक आभार सर। और बड़े समय के बाद में हम लोग इस प्लेटफॉर्म पर आपकी अध्यक्षता में पुनः लौटे हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो आज ऊर्जा और जो दृष्टि हम लोगों को मिली है, जो दृष्टिकोण हम लोगों के सामने आपका आया है सर, तो हम लोग एस आर सी के साथ साथ जो समावेशी रूप में हम जैसेस को और जो हमारे सारे Center हैं उनके साथ मिलकर हम लोग बहुत रचनात्मक कार्य कर पाएंगे, ये पूरी मुझे उम्मीद है। और आज कार्यक्रम में आपके अध्यक्षता में आदरणीय संतोष चौबे जी, आदरणीय अमिताभ सक्सेना जी, आदरणीय अभिनय उपाध्याय जी, डॉक्टर शैलेंद्र खरे जी और आदरणीय राग तेलंग जी, आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक आभार। आपने बहुत अमूल्य समय दिया है और हम जल्दी ही आपस में मिलकर भी बात करेंगे, जिस तरह से हम लोग अभी वर्चुअल कर रहे हैं। और तो हम लोग हाँ शीघ्र ही इस, ये भी समय हम लोगों का आएगा, तो हम लोग उम्मीद में हैं पूरे कि वो वो समय भी हम लोग बहुत जल्दी लेके आएंगे।
जी
और सबके प्रति बहुत बहुत हार्दिक आभार सर, इतना ही मैं कहना चाहूँगा। और हम लोग अंत में यही कि सेठा जी को भी हम लोग बहुत याद करते हैं, और साथ में हमारे एक अभिन्न मित्र इम्तियाज़ खान का भी बहुत बड़ा हमारे हम लोगों के साथ भूमिका रही है। और चूंकि मेरे साथ तो बहुत आत्मीय लगाव रहा और बहुत अच्छा आ, काम करने वाला लड़का रहा है जिंदा दिल, तो वो भी असामयिक गया है। और उनके परिवार में तो चार लोग एक साथ गए एक के बाद एक, तो वो मेरे लिए बहुत बात है। उनकी पत्नी भी, पाँच साल का बेटा ही अब उनका बचा है परिवार में, मदर गई, छोटे भाई गए, वो उनके प्रति भी हमारी गहरी संवेदनाएं हैं, क्योंकि हमारे एस आर सी परिवार का बहुत महत्वपूर्ण सदस्य रहा है वो। तो हम दोनों को, आदरणीय सर को, सेठा साहब को और उनको श्रद्धांजलि व्यक्त करते हैं। और बहुत बहुत सभी को
ठीक है संजय, धन्यवाद, नमस्कार सबको, धन्यवाद, और जल्दी मिलते हैं।
नमस्कार सर।
Thank you.
Ji thank.